दोस्तों, आज भारत के एक कदम ने तुर्की का ऐसा इलाज किया है, जिसके बाद तुर्की को भारत से पंगा लेने से पहले सौ बार ज़रूर सोचना होगा। दरअसल हाल ही में ही जब से भारत ने अर्मेनिया को हथियारों की सप्लाई की है, जभी से ही तुर्की, Azerbaijan और पाकिस्तान भारत की घेराबंदी करने की कोशिश में लगे हुए हैं। तुर्की और Azerbaijan ये दोनों ही वो देश हैं जो भारत से बेवजह में पंगा लेने में लगे हुए हैं। साथ में ये दोनों ही देश कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान का समर्थन भी करते हैं। लेकिन तुर्की और Azerbaijan ये बात भूल रहे हैं कि इन दोनों ही देशों के पड़ोसी भी भारत के दोस्त हैं, जो इन दोनों ही देशों की चूड़ियां कसने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं। तुर्की का इलाज करने के लिए भारत के पास ग्रीस है, वहीं पर Azerbaijan का इलाज करने के लिए भारत का दोस्त अर्मेनिया है। और आपके याद ही होगा, पिछले साल पाकिस्तान के कुछ ऑफिसर्स ग्रीस की यात्रा पर गए थे, जहां पर इन्होंने जाकर कश्मीर के मुद्दे को गाना शुरू कर दिया था, जिसके बाद ग्रीस ने अपनी संसद में एक बिल पास किया था, जिसमें इन सभी के सभी पाकिस्तान के ऑफिसर्स के ऊपर प्रतिबंध लगा दिए गए थे। और अब से कुछ ही महीनों पहले पाकिस्तान ने ग्रीस की मदद मांगी थी। उस दौरान पाकिस्तान अपनी पनडुब्बियों की बैटरी को ग्रीस से चेंज कराना चाहता था, लेकिन भारत की दोस्ती की वजह से ग्रीस ने पाकिस्तान की पनडुब्बियों की इन बैटरी को चेंज करने से साफ-साफ मना कर दिया था। और अब ग्रीस की नौसेना की मदद करने के लिए भारतीय नौसेना ग्रीस के अंदर पहुंच चुकी है। हमारी नौसेना अपनी कुछ शिप को भी लेकर ग्रीस के अंदर गई है और इन शिप की तैनाती कुछ दिन ग्रीस के अंदर ही रहने वाली है। लेकिन यहाँ पर आपके मन में सवाल ये जरूर आ रहा होगा कि भारतीय नौसेना अपने कौन से शिप को लेकर ग्रीस के अंदर गई है, तो आपको बता दें कि भारतीय नौसेना अपने आईएनएस चेन्नई डिस्ट्रॉयर को लेकर ग्रीस में पहुंची है और हमारे आईएनएस चेन्नई का ग्रीस की नौसेना ने बहुत ही भव्य स्वागत भी किया है। और अब कुछ दिन हमारी नौसेना की तरफ से ग्रीस की नौसेना को युद्ध लड़ने की टैक्टिक्स सिखाई जाएंगी। ग्रीस के अंदर आईएनएस चेन्नई के तैनात होने के बाद तुर्की की हालत खराब हो चुकी है, जिससे आज भारत की तरफ से ये बात क्लियर कर दी गई है कि जो भी देश हमारे खिलाफ बोलेगा हम उसका अच्छे से इलाज करेंगे। Azerbaijan के बाद अब तुर्की भी भारत की रेडार पर आ चुका है। अर्मेनिया और ग्रीस ये दोनों ही वो देश हैं जो भारत से ब्रह्मोस मिसाइल भी खरीदना चाहते हैं। और आने वाले समय में आप ये बात सुनकर बिल्कुल भी हैरान मत होना कि भारत की तरफ से इन दोनों में से एक देश को ब्रह्मोस मिसाइल दे दी गई है। आपको क्या लगता है कि क्या हमें ग्रीस के साथ अपनी दोस्ती को और ज्यादा मजबूत करना चाहिए, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.